ओके, हेलो, आवाज़ आ रही है सबको मेरी?
Yes sir.
Okay okay. So basically आप लोग को वेबिनार का टॉपिक तो पता चल ही गया होगा, SQL injection है। ओके, सो आज जो है हम SQL injection पे बात करेंगे और कौन कौन से कमांड्स होते हैं, बेसिकली क्या क्या टूल होता है या किस पैरामीटर पे हमें चेक करना चाहिए, वो सारी चीज़ें हम क्या करेंगे SQL injection में जानेंगे। ठीक है, तो वेट कर लेते हैं और अगर लोग ज्वाइन होते हैं देन हम स्टार्ट करेंगे दो मिनट में। Okay
Yes sir.
okay, so start करते हैं। ठीक है, सो बेसिकली टॉपिक पे जाते हैं।
ओके, तो सबसे पहले एसक्यूएल के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। तो एसक्यूएल होती क्या है फर्स्ट ऑफ ऑल? तो एसक्यूएल स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज होती है। ओके, बेसिकली जितने भी आपके जो वर्क्स होते हैं, जैसे जो वेरियस ऑपरेशंस होते हैं, जो डाटा पे ऑपरेशंस होते हैं या क्वेरीज होती है, या डेटा को जब हम इंटर इंटरसेक्टिंग करते हैं या अपडेट करते हैं या डिलीट करते हैं या फिर और डेटा डेटास को ऐड करते हैं, ठीक है, या यूजर्स कोई भी डेटा, अब जैसे फॉर एग्जांपल एक वेबसाइट है, ठीक है, अब वेबसाइट का अगर कोई डाटाबेस है, अब उस डाटाबेस पे मान लो कि मुझे न्यू यूजर्स ऐड करने हैं या न्यू यूजर्स को हटाना है, कोई यूजर जो पुराना है उसे हटाना है, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें क्या कर सकते हैं हम, बेसिकली सारी चीज़ें डेटाबेस के अंदर करते हैं, वो होती है एसक्यूएल आई। ओके, सो यहाँ पे एसक्यूएल बेसिकली क्या होता है, मैंने डिफरेंट डेटाबेस सिस्टम सिस्टम्स के डिफरेंट डिफरेंट भी हो सकते हैं, जैसे माई सीक्वल हो सकता है, सीक्वल सर्वर हो सकता है, या माई सीक्वल ओरेकल हो सकता है, तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के डेटाबेसेस हो सकते हैं। बट इन सारे फॉर्म्स को क्या, इन सारे फॉर्म्स का बेसिकली क्या मेन मोटिव होता है, ये जो होते हैं सारे एसक्यूएल के ही स्ट्रक्चर होते हैं। तो एसक्यूएल में भी दो पार्ट होते हैं, एक होता है आपका सीक्वल और एक होता है नो सीक्वल। तो जो सीक्वल होती है जिसके अंदर बेसिकली हम सारे पैरामीटर्स में लाइक हम ऐड करते हैं, ओके, लाइक जैसे हम उसके अंदर जो इंटरसेप्टिंग करते हैं या सिलेक्ट करते हैं या फिर डिलीट करते हैं ना न्यू यूजर ऐड करते हैं, वो हम करते हैं सीक्वल के अंदर। और नो सीक्वल के अंदर बेसिकली ये सारी चीज़ें नहीं होती है। ओके, तो हम जो पार्ट कर रहे हैं वो सीक्वल के अंदर, जिसके अंदर जो टेबल्स होते हैं, जिनके अंदर कॉलम्स होते हैं, वो सारी चीज़ें हम क्या कर रहे हैं सीक्वल के अंदर कर रहे होते हैं। ओके, सो ये होती है आपकी एसक्यूएल है, ठीक है। अब जो नेक्स्ट बात करते हैं, हम बात करते हैं SQL Injection की। अब SQL Injection होता क्या है? तो जैसे कि मैंने अभी बताया है कि जो एसक्यूएल होता है वो डेटाबेस होता है, क्वेरी डेटाबेस लैंग्वेज होती है, ठीक है। तो SQL Injection क्या होता है? SQL Injection वो टेक्निक होती है जहाँ पे हम वो जो डाटाबेस है उसके से हम डाटास को फैच करते हैं, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए जो, जो डाटाबेस है, ठीक है, उसके अंदर मान लो यूजर्स के टेबल्स है, टेबल्स के अंदर कॉलम्स है, वो सारी इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, यूजर नेम पासवर्ड है। हम वो डेटाबेस को मान लो उसके कुछ कोड से या कुछ मलिशियस कोड से कुछ कमांड से जो यूजर इनपुट होता है, वेब पेज के इनपुट होता है, वहाँ पे हम मलिशियस कोड इंजेक्ट करते हैं, जिससे हम यूज़र की इंफॉर्मेशन यानी कि जो उसके अंदर डाटाबेस है उसके से यूज़र की इंफॉर्मेशन को फैच करते हैं, वो होती है SQL injection. So SQL injection basically आपकी कोड इंजेक्शन टेक्निक होती है, ठीक है, कॉम्प्रोमाइज your database, मतलब डाटाबेस को जब हम कॉम्प्रोमाइज करने जाते हैं तब उस केस में क्या होती है, SQL Injection यूज में आती है, ठीक है। ये दूसरे स्टेटमेंट कह सकते हैं आप कि SQL injection is a most common web application technique, मतलब कि सबसे ज़्यादा यूज होने वेब एप्लीकेशन टेक्निक्स भी है। ओके, और SQL injection is a injection malicious code into the SQL statement which is web page और इनपुट, मतलब कि वेब पेज या इनपुट में जब भी हम करते हैं तो वो आपके उस पर भी काम आते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे आप ये एक इंटरफेस देख रहे होंगे, एक इमेज देख रहे होंगे, जहाँ पे ये जो अटैकर है, ठीक है, अटैकर जो सबमिट पेज होता है जहाँ पे हमारा यूज़र पेज होता है, उस यूज़र पेज में क्या कर रहे होते हैं, यहाँ पे यूज़र नेम कुछ इस तरीके का दिखता है, ठीक है, मतलब select user name from the database किया रहता है, तो ये सारी चीज़ें उससे ऐड होती है। ओके, तो यहाँ पे हम उसी कोड्स को या उसी डाटाबेस को बेसिकली फैच कर रहे होते हैं, ठीक है, या कोई भी अटैकर होता है वो उस डाटाबेस को ही फैच कर रहा होता है, ठीक है। तो एसक्यूएल का इम्पैक्ट, SQL injection का इम्पैक्ट कहाँ कहाँ होता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे अटैकर ने बताया है कि जो मोस्टली अटैकर इसका कब यूज़ करता है, जब उसे जो डाटाबेस है उससे इंफॉर्मेशन फैच करना हो, ठीक है। मतलब कि जब अटैकर चाहता है कि वो डेटाबेस से उसकी यूजर क्रेडेंशियल हो सकते हैं या क्रेडिट कार्ड इंफॉर्मेशन हो गया, या सोशल SECURITY नंबर हो गया, या और भी कुछ प्रोटेक्टेड आइडेंटिटीज वो अगर एडमिनिस्ट्रेटर पोर्टल पर अवेलेबल यानी कि डाटाबेस में अवेलेबल है, तो वो उस डाटाबेस को एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश करता है। मेनली अटैकर जो SQL injection यूज़ करते हैं इसी पार्ट के लिए ही यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे नाउ डेज अभी जो हमारी शॉपिंग से वेबसाइट होती है, एप्लीकेशन होता है, या फिर बैंक ट्रांसफर्स भी होते हैं, यूजिंग क्या होता है, बैकएंड में डेटाबेस से सर्वर पे वर्क कर रहा होता है, ठीक है। जितनी भी डाटाबेस होती है उस पर सारी चीज़ें क्या होती है, वर्क कर रही होती है, या सीक्वल एक्सप्लॉयटेशन हो रहा होता है, तो वहाँ पे ही अटैकर जो होता है वहीं पे SQL injection ट्राई करता है और वहाँ पे उसको एक्सप्लॉइट करने का ट्राई करता है, ठीक है। सो यहाँ पे अब SQL injection के टाइप्स की बात करते हैं। तो SQL injection के मेनली थ्री टाइप होते हैं। एक है आपका आता है एरर बेस्ड SQL injection, एक आता है आपका यूनियन बेस्ड SQL injection, और एक आता है आपका ब्लाइंड SQL injection, ठीक है। ब्लाइंड के अंदर आपके दो पार्ट आते हैं, एक होता है बुलियन बेस्ड और एक होता है टाइम बेस्ड, ठीक है। धीरे धीरे इनके बारे में बात करें, सबसे पहले हम बात करते हैं एरर बेस्ड SQL injection की। तो एरर बेस्ड SQL injection वो SQL injection टेक्निक होती है जो मोस्टली हमें मान लें अगर हम जो डाटाबेस है अगर वो हमें कुछ एरर शो कर दे रहा है तो उस बेस से हम पहचानते हैं कि हो सकता है ये एरर बेस्ड SQL injection हो सकता है, ठीक है। तो उसे कहते हैं SQL based SQL based injection techniques, ठीक है। जो मोस्टली रेयरेस्ट अटैकर क्या करता है, उसके एंटायर डेटाबेस को आ, पता करता है कि अंदर उसके अंदर सीक्वल की इंजेक्शन की vulnerabilities है तो, ठीक है। जैसे अगर मैं यहाँ पे एक साइट दिखा देता हूँ, अब जैसे ये टेस्ट पी एच पी एक साइट है, ठीक है।
अब जैसे इस साइट के कॉलम है, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे नो सिक्योर साइट है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे कुछ एरर फेस करता हूँ, एंटर फुट करता हूँ, यहाँ पे मुझे देख सकते हैं यहाँ पे my error fetches the parameter one secure, इस तरीके का आपको दिखा रहा है बुलियन गिव्स, मतलब अगर इस तरीके की पैरामीटर में आपको एरर शो करता है तो ये हो सकता है आपकी SQL injection, error based SQL injection कहलाता है, क्योंकि जब एक एरर के ही बेसिस पे अटैकर जो होता है उसको आइडेंटिफाई करता है कि वहाँ पे SQL injection की vulnerabilities है कि नहीं, तो वो होती है आपकी एरर बेस्ड SQL injection, ठीक है। जहाँ पे हम जो इनपुट होती है, मतलब कि जो यहाँ पे जैसे पैरामीटर है, पैरामीटर में हम आ, कुछ कमांड या कुछ क्वेरी ट्राई करके जो डेटा उसको फैच करते हैं या डेटा से पता करते हैं कि उसके अंदर SQL injection की vulnerability है कि नहीं, वो होती है आपकी SQL injection. इस तरीके के कुछ पैरामीटर होते हैं जहाँ पे हमें पीएचपी का आईडी कॉलम कुछ इस तरीके के दिखेंगे तो ठीक है, इसे दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पे देखोगे आपको SQL injection पे आप अगर मान लो आइडेंटिफाई करनी है कि सीक्वल की vulnerability है, तो अगर आप वहाँ पे कॉमा या फिर पैच किस तरीके, इस तरीके की पैरामीटर में जहाँ पे आपको यूजर आईडी इनपुट दिख रही है या फिर फ्रंट एंड में आपको अगर आईडी इनपुट दिखती है, तो उस केस में क्या कर सकते हैं आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि वहाँ पे SQL injection की vulnerability है कि नहीं। मैं भी करके दिखाऊंगा फिर, तो उसके बाद देखते हैं, ठीक है। फिर आता है यूनियन बेस्ड। देखिए अब यूनियन क्या होता है, आई थिंक सबको पता होगा, अगर नहीं पता मैं बता देता हूँ। यूनियन वो स्टेटमेंट होती है जब मुझे डेटाबेस के अंदर मतलब कि एक से ज़्यादा यूजर्स को ऐड करना होता है, जब मैं एक से ज़्यादा यूज़र को कॉल आउट करता हूँ, देन वहाँ पे यूनियन का यूनियन का यूज होता है। तो यहाँ पे यूनियन बेस्ड SQL injection क्या होता है, use for union to operator to agreement, मतलब टू और मोर सिलेक्ट यूजर्स, मतलब कि जब मुझे एक से ज़्यादा यूजर्स को कॉल आउट करना हो सिंगल रिजल्ट पे, जैसे मान लीजिए अब ये पेज है, अगर मुझे यहाँ पे एक से ज़्यादा यूजर्स को कॉल आउट करना है, ठीक है, तो मैं वहाँ पे एच टी टी पी के रिस्पॉन्स में यूनियन बेस्ड SQL injection का ट्राई कर सकता हूँ, जहाँ पे मैं एक से ज़्यादा यूजर्स को कॉल आउट करूँगा। वो होती है हमारी SQL based injection, union based SQL injection, sorry, ठीक है। तो इसके अंदर दो इंपॉर्टेंट नीड होती है जो आपको यूनियन के बारे में जानना चाहिए। Each, each query must be written in a same number of column, मतलब कि ईच क्वेरी जो होती है वो सेम नंबर ऑफ कॉलम में होनी चाहिए, और data must be type the same, मतलब कि जो डेटाबेस का टाइप है वो सेम होना चाहिए, अलग नहीं होना चाहिए इस क्वेरी पे, ओके। फिर हम बात करते हैं blind based SQL injection. Blind based SQL injection क्या होता है? ब्लाइंड बेस्ड SQL injection का मतलब होता है जो क्वेरीज है, क्वेरी जो उसका डाटाबेस है या उसके फंक्शन है, उसके रिस्पॉन्स पे डिपेंड करता है, ठीक है। मतलब कि अगर मान लीजिए मैं यहाँ पे SQL injection, जैसे मैंने अभी कॉमा ट्राई किया था, अगर वहाँ पे ये पेज पे अगर मैं यहाँ पे कॉमा ट्राई कर रहा हूँ, और यहाँ पे मुझे एंटर करूँगा तो ये मुझे ट्रू और फॉल्स वैल्यू में इनपुट प्रोवाइड करता है, वो होती है। मतलब कि जैसे अगर मान लो कि डाटाबेस है, ठीक है, अब डाटाबेस में मान लो कि बैकएंड में कोई रोबोट है, अगर मैं वहाँ पे कोई क्वेरी पुट करता हूँ, जैसे अगर मान लो कि साइन अप पेज है, अब इस साइन अप पेज पे मैंने जैसे यहाँ पे मुझे नहीं पता, यहाँ पे मान लो कि यूज़र नेम और पासवर्ड है, मैं यहाँ पे यूज़र में अगर मान लो टी डालता हूँ, ठीक है, फिर मैं यहाँ पे यहाँ पे मैं और कुछ स्टेटमेंट डालता हूँ, लॉगिन करता हूँ, अगर उसकी क्वेरी सही होगी, मतलब कि अगर उसके बैकएंड में डेटाबेस से मैच कर रहा होगा तो मुझे मुझे ट्रू वैल्यू दिखाएगा कि हाँ इस आ, ये वैल्यू ट्रू है, आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो। बट अगर वहाँ पे मैं अगर कुछ यूजर इनपुट और पुट कर रहा हूँ और रॉन्ग है तो वहाँ पे मुझे कुछ और रिस्पॉन्स दिखाएगा। तो ये डिफ्रेंशिएट से हम पता करते हैं कि वहाँ पे SQL injection के बने, मतलब कि मोस्टली यहाँ पे जो एच टी टी पी के रिस्पॉन्स पे डिपेंड करता है, मतलब कि जब हम एच टी टी पी के रिस्पॉन्स पे डिपेंड करता है कि हमारा जो इनपुट हमने फुल अप किया है वो सही है कि नहीं, तो वो हमें दो पार्ट में दिखाता है, ट्रू या फिर फॉल्स वैल्यू में, ठीक है। ये दो चीज़ें हमें पता करना पड़ता है कि वहाँ पे SQL injection की vulnerabilities है कि नहीं, ठीक है। अब SQL injection प्रिवेंटिंग प्रिवेंशन बता रहे हैं यहाँ पे, मतलब कि उसको बचा कैसे सकते हैं। देखो अब SQL injection तो मैंने बता दिया कि कहाँ कहाँ हो सकता है। आपको दो चीज़ का ध्यान रखना है, ये vulnerability आपकी हो सकती है अगर कोई वेबसाइट है जो पीएचपी पे वर्क कर रही हो, ठीक है, पीएचपी के ओल्ड वर्जन पे या पीएचपी पे वर्क कर रही है और उसका जो डाटाबेस है वो सीक्वल से बना हुआ है, माई सीक्वल से या सीक्वल सर्वर से बना हुआ है, तो हो सकता है कि उसके अंदर ये vulnerability हो सकती है, ठीक है, मतलब कि SQL injection की vulnerability हो सकती है। ओके, पर यह प्रिवेंशन है, प्रिवेंशन के बारे में बाद में बात करेंगे, पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि बेसिकली किस तरीके से होता है ये, ठीक है। तो यहाँ पे मैं हम्म। सो, यहाँ पे आप काली लिनक्स में देख सकते हैं। सो काली लिनक्स पे आ, मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ, ठीक है। Wait a second. Okay, so यहाँ पे हम ब्राउज़र पे जाते हैं, ठीक है, एंड ब्राउज़र पे यहाँ पे हम एक हमारा बना हुआ इंटरफेस, तो वो हम उस पर ट्राई करेंगे, ठीक है, डी वी डब्ल्यू है।
यहाँ पे चेक कर लेते हैं, one ninety two dot one sixty eight dot one dot fifty. Please अपने माइक ऑफ कर लीजिए, जिसकी भी माइक ऑफ ऑन है। Okay thanks. Okay so यहाँ पे इंटरफेस आपको दिख रहा होगा। डीवीडब्ल्यू एक टेस्टिंग पर्पस मशीन है जहाँ पे आप टेस्टिंग कर सकते हो। सो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, ठीक है। आपको यहाँ पे SQL injection पे आ जाना। अब ये SQL injection यहाँ पे आपको आईडी दिख रहा है, आईडी नंबर यहाँ पे बोल रहा है। तो यहाँ पे जैसे कि सबसे पहले मैंने बात बताई कि आपको अगर चेक करना है कि वहाँ पे vulnerabilities है कि नहीं, सो वहाँ पे क्या करना आपको, वहाँ पे आप जाके चेक कर सकते हो, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे दिखाता हूँ। अब जैसे मैंने यहाँ पे मैंने बताया था कि आपको अगर चेक करना है कि वहाँ पे कमी है कि नहीं वेबसाइट पे या वर्किंग पे दिक्कत होगी, तो जैसे यहाँ पे मैं कॉमा में डाल के दिखाता हूँ, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे मैं नॉर्मली यहाँ पे यूज़र आईडी बोल रहा है, अगर मैं यहाँ पे यूज़र आईडी में वन डालता हूँ तो यहाँ पे सबमिट दिखा रहा है। तो यहाँ पे जैसे देखिए यूज़र आईडी वन दिखा रहा है। और अगर मैं यहाँ पे कॉलम डालता हूँ एंड यहाँ पे एंटर करेंगे तो देखो सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई करना है कि वेबसाइट में कमी है कि नहीं, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। यहाँ पे जैसे देखोगे सो यहाँ पे एरर बता रहा है, you have error of SQL syntax, ठीक है। इस तरीके का आपको कमी दिखाएगी, ठीक है। आपको अगर वेबसाइट पे इस तरीके की दिखा रहा है, कहाँ पे किस पैरामीटर में, आपको यहाँ चेक करना है। जैसे इसकी पैरामीटर है, यहाँ पे आप देखोगे कि इसकी पैरामीटर क्या दिखा रहा है, one ninety two dot one sixty eight dot one dot fifty, और यहाँ पे यूजर आईडी आपको दिखेगी, ठीक है। यहाँ पे आप यूजर आईडी देखोगे तो यहाँ पे user ID equals to one, submit equals to submit दिखा रहा है, ठीक है। आपको अगर इस तरीके का पैरामीटर दिखता है पीएचपी का या फिर वन इक्वल्स टू वन, इस तरीके का पैरामीटर दिखना है तो आप वहाँ पे क्वेरी में डाल के चेक कर सकते हो, जहाँ पे यूजर आईडी है। मैं यहाँ पे जैसे डाल के दिखा देता हूँ और सबमिट पर टैप करते हैं। तो जैसे हम सबमिट करेंगे तो देखो यहाँ पे दिखा रहा है you has been error of SQL syntax. जैसे मुझे यहाँ पे बता रहा है कि सीक्वल सिंटेक्स का यहाँ पे एरर है माई सीक्वल सर्वर का। सो यहाँ पे हो सकता है कि वेबसाइट में कमी हो, तो यहाँ पे जैसे मैं अगर मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ वन, तो यहाँ पे मेरे को वन दिखा दे रहा है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे टू डालोगे तो टू दिखाएगा, जैसे मैं टू डालता हूँ तो यहाँ पे टू दिखा रहा है, क्योंकि इसकी SECURITY क्या है, लो है, ठीक है। इसकी SECURITY लो है, इसी वजह से हमें क्या दिखा रहा है, ये इस तरीके का दिखा रहा है, ठीक है। एक मिनट, ओके, ठीक है, इस तरीके दिखा रहा है। अब यहाँ पे आप थ्री वैल्यू पुट करोगे, सो इस तरह का, तो ये एक्चुअली हो क्या रहा है मैं वो बता देता हूँ। ये जो डीवीडब्ल्यू है यहाँ पे एक्चुअली ये हो रहा है कि ये जो साइट है ये ऑलरेडी वर्नेबल है, मतलब कि इसको ये टेस्टिंग के लिए साइट है। तो यहाँ पे मुझे डाटा, अब यहाँ पे मैं अगर कोई क्वेरी पुट करता हूँ, जैसे मुझे यहाँ पे अगर फॉर एग्जांपल चाहिए, तो यहाँ पे इसका बैक एंड मैं आपको दिखा देता हूँ एक्चुअल में दिखता है कैसा, ठीक है। ओके, अब यहाँ पे देखिए, अब जो इसकी आप यूआईडी देखोगे यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे गेट आईडी आपको दिख रही होगी। तो यहाँ पे ये स्टेटमेंट में आपको दिखेगा select first name last name from the user where the user ID is. अब ये जो सिलेक्ट स्टेटमेंट में है क्या एक्चुअली में, यहाँ पे आपको जो कैपिटल लेटर में जो वर्ड दिख रहे हैं, कैपिटल लेटर क्या है, ये उसकी क्वेरीज है, ठीक है। कैपिटल लेटर जो आपको यहाँ पे दिख रहे हैं ये उसकी क्वेरीज है। आकाश, आप अपना कैमरा ऑफ कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे जो select, uh, first name last name, यहाँ पे जो कैपिटल लेटर में दिख रहा है ये उसकी क्वेरीज है, ठीक है। और जो फर्स्ट नेम लास्ट नेम दिख रहा है ये उसका डाटाबेस है। मतलब क्या है कि हम क्या है क्या रहे, मतलब कि एक्चुअली में लिखा क्या है यहाँ पे, जो select first name last name from the user where the user IDs, मतलब फर्स्ट नेम जो क्या बोल रहा है सिलेक्ट, सिलेक्ट करने बोल रहा है कहाँ से, फर्स्ट नेम का डाटाबेस से, लास्ट नेम से, फ्रॉम यूजर, मतलब कि किसके यूजर, यूजर की डेटाबेस से, ठीक है। यूजर के डाटाबेस से वो क्या कह रहा है, अपने स्टेटमेंट को सर्च करने के लिए कह रहा है, ठीक है, इस तरीके से। ओके, तो यहाँ पे अगर हम ये स्टेटमेंट, मैं इसको जरा साइड में लिख के रख देता हूँ। ओके, अब जो select first name last name बोल रहा, अगर मैं यहाँ पे फर्स्ट नेम लास्ट नेम की जगह मैं यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे एक वैल्यू, जैसे यहाँ का फॉर एग्जांपल जैसे फर्स्ट नेम यहाँ पे एडमिन है, तो यहाँ पे मैं एडमिन दे देता हूँ। ओके, एंड देन इसी स्टेटमेंट में वहाँ पे मैं अगर कोई वैल्यू पुट करता हूँ, ये तो हो गया फर्स्ट नेम, किसके देखिए select first name, first name के एडमिन है, एडमिन के डाटाबेस से जो किसका यूजर के अंदर से है, यूजर के आईडी से निकालने के लिए कह रहा है, ठीक है। मतलब कि यूजर आईडी जिसका क्या एडमिन है, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम को मैच करके यूजर के डाटाबेस से आ, ये आईडी का डेटाबेस निकालने कह रहा है, ठीक है। सो अब यहाँ पे जो एडमिन है, अगर मैं एडमिन नहीं, एडमिन के साथ साथ यहाँ पे अगर मैं मान रहा हूँ कोई और क्वेरी ऐड करता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे यहाँ पे एक वैल्यू ऐड कर देता हूँ कॉमा, जैसे कुछ आईडी थी इस तरीके की, आईडी वन थी, जो एक मिनट हाँ तो मेरे से गलती हो गई है। ओके, अभी जो स्टेटमेंट है, अब स्टेटमेंट आप ध्यान से देखो, लास्ट में कॉमा लास्ट में, लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हो डबल कॉमा लगा हुआ है, ठीक है, फर्स्ट एंड लास्ट। अब मैं मान लीजिए यहाँ पे मैं इस जो डाटाबेस है यहाँ पे अगर मैं एक और कॉमा ऐड कर देता हूँ तो वो क्या करेगा, डाटाबेस को रिट्रीव कर रहा है। ये एक्चुअल बैक एंड प्रोसेस होता है। जो अगर मान लीजिए मैं यहाँ पे कोई कॉमा ऐड करने पे अगर मुझे कोई एरर शो कर रहा है तो वो क्या है, SQL Injection की vulnerabilities वहाँ पे हो सकती है। वो होती है आपकी error based. Okay, error based जो मैंने आपको बताया था, यहाँ पे जो मैंने आपको एरर बेस्ड बताया था कि एरर बेस्ड SQL Injection में आप एरर चेक करके पुट कर सकते हो कि वहाँ पे vulnerabilities है कि नहीं, तो वो यही था कि अगर मैं यहाँ पे क्वेरी में आपकी जो मैंने कॉमा डाला था, अगर मैं वहाँ पे कॉमा डाल के एंटर कर रहा था तो वहाँ पे मेरे को सर्वर का एरर दिखा रहा था। यही स्टेटमेंट की vulnerability हो सकती है। अब मैं यहाँ पे जैसे और यहाँ पे मैं और लिखकर एक स्टेटमेंट और दे दूंगा, और क्या होता है, पेलोड होता है, ठीक है। और जो होता है, और कभी भी अगर आप SQL Injection कर रहे हो, ऑथेंटिकेशन बाईपास होता है ये, अगर यहाँ पे और आप पुट करते हो तो वो एग्जाम्पल होता है। तो यहाँ पे अगर जैसे मैं एग्जाम्पल देता हूँ, अगर मैंने यहाँ पे एडमिन लिखा, ठीक है, मान लो यहाँ पे एडमिन और इसके साथ मतलब क्या, अगर मैं उसको बोल रहा हूँ कि इसका अगर जो यूजर है वो एडमिन है या फिर और इसके अलावा, तो मैं उसको क्या कर रहा हूँ, एक ऑप्शन दे रहा हूँ वहाँ पे, ठीक है। अगर मैं वहां पे ऑप्शन दे रहा हूँ तो वो क्या हो रहा है, अगर उसको रिट्रीव करे तो उसके बदले मुझे इन्फॉर्मेशन फैच करके देगा। मैं यहाँ पे भी करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो जैसे कि मैंने एरर की बात की थी, तो यहाँ पे जो एरर है, यहाँ पे मैं मान लो यहाँ पे मैं कॉमा पुट करता हूँ और यहाँ पे सबमिट करता हूँ। सो यहाँ पे आई आई थिंक कुछ गड़बड़ हुआ है, एक मिनट, नेट के इशू है क्या, आ, एक मिनट ठीक है, सो यहाँ पे एक बार देख लो। तो मैंने जो आपको एरर बेस का बताया था, सो ये यही एरर बेस्ड होता है कि मतलब आप जब जो साइट है, एक मिनट, ठीक है, तो जैसे कि कोई साइट है, अगर साइट में आपको जो उसके एक्सटेंशन, जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया था स्टेटमेंट पे कि आपको इंटरफेस कुछ इस तरह का दिखेगा, select first name last name from the user, user IDs. तो वहाँ पे अगर जैसे मैंने कोई क्वेरी ऐड की थी, वहाँ पे मुझे एरर फैच करके दे रहा था, तो इस तरीके की vulnerability आपको मिलती है एस, जो मैंने बताया था, मतलब कि एरर बेस्ड SQL injection. ठीक है, तो यहाँ पे एक मिनट जरा टेक्निकल इशू हो गया था। ओके, यहाँ तक किसी का कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकता। हम्म, सर रिकॉर्डिंग की लिंक मिल जाएगी सर? हाँ मिल जाएगी ऋषि, मिल जाएगी, एक बार आप कांटेक्ट कर लेना, आपको मिल जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पे देखो यूजर आईडी के मैंने जो बात की थी, अब मैंने जो एरर वाले की बात की थी, ये जो व्यू सोर्स है ये बैकएंड में आप उसकी दे सकते हो कि उसकी व्यू सोर्स में क्या है। ठीक है, सो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे गेट आईडी बता रहा है कि select first name last name from the user. तो यहाँ पे जो आईडी है यहीं पे मैं चेंजेस करूंगा। सो यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे जो यूजर आईडी है यहाँ पे पैरामीटर में सबमिट पे टैप करता हूँ। तो जैसे ही सबमिट पे टैप करेंगे तो एज आई सी यहाँ पे बता रहा है कि you has been error of SQL syntax. मतलब क्या है, सीक्वल सिंटेक्स का मुझे एरर बता रहा है। ये क्यों हो रहा है? क्योंकि बैकएंड में वहां पे जो क्वेरी थी उस क्वेरी में हम चेंजेस किए हैं इसी वजह से। ठीक है, सो अब जैसे कि मैंने यहाँ पे बोला था कि यहाँ पे स्टेटमेंट में मैं एक और ऐड करते हैं सिंटेक्स। ठीक है, सो यहाँ पे मैं चेक करता हूँ कि और यहाँ पे लगाते हैं और, ठीक है, कॉमा मैंने रहने दिया है, कॉमा के साथ मैं यहाँ पे लगा और, मतलब उसकी कॉल आउट कर रहे हैं कि और वन। अब यहाँ पे एक और स्टेटमेंट आता है वन इक्वल्स टू वन। ठीक है, जैसे कि जो कभी भी आपसे अगर डेटाबेस की बात हो तो आपको ये समझ जाना है वन इक्वल्स टू वन हमेशा ट्रू वैल्यू होती है। ठीक है, ये उसको बोलते हैं ट्रू वैल्यू। तो यहाँ पे मैं लगा देता हूँ, जैसे मान लीजिए वन इक्वल्स टू वन हमेशा ट्रू होता है। एक एग्जांपल समझा रहा हूँ, जैसे वन इक्वल्स टू वन हो गया, ट्रू वैल्यू होती है। तो ये बुलियन बेस में आता है, ठीक है। बुलियन बेस में मैंने आपको थोड़ा देर पहले समझाया था कि बुलियन बेस में क्या होता है, हम अगर डेटाबेस को कॉल आउट कर रहे हैं वो हमें दो स्टेटमेंट में दिखाएगा, या तो दिखाएगा वो ट्रू या तो वो दिखाएगा फॉल्स, ठीक है। ये दो स्टेटमेंट अगर मान लो कि जो हम दे रहे हैं उसे इनपुट में, हम यूजर पुट में डाल रहे हैं कुछ भी, और अगर हमें वहाँ पे वो सही है तो हमें वो ट्रू बता देगा, अदरवाइज हमें वो फॉल्स बता देगा। तो वो यहाँ पे ही आ रहा है। तो मैं यहाँ पे जैसे यहाँ पे मैं ट्रू यहाँ पे लिख देता हूँ, एक स्टेटमेंट लगा रहा हूँ। तो इस तरह की बहुत सी क्वेरीज होती है। तो यहाँ पे जैसे मैं लगा देता हूँ वन हाइफन हाइफन और यहाँ लिख देते हैं हाइफन, ठीक है, और यहाँ पे सबमिट कर देते हैं। ओके, अभी मेरा दिखा रहा है, अभी मैं लगा देते हैं एंड सबमिट करते हैं। ओके, अब यहाँ पे जैसे वन लगा देते हैं। सो यहाँ पे जैसे मुझे एक बता रहा है, अब जैसे यहाँ वन कर रहे हैं तो हमें वन बता रहा है। अब यहाँ पे जैसे मैं टू कर रहा हूँ तो मुझे टू बताएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अब अगर मान लो कि फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे मैं यहाँ पे अगर कुछ और करता हूँ, अब जैसे यहाँ पे मैं ऑल यूजर को चेक करना है तो मैंने जैसे वन इक्वल्स टू वन वाली वैल्यू बोली तो मैं लगाता हूँ वन और वन इक्वल्स टू वन, ठीक है। अब equals to one equals to one वाले में लगा तो ये क्या होता है, यूजर्स को चेक करने के लिए। तो जैसे सबमिट करेंगे तो यहाँ पे जैसे मेरे को बता रहा है एडमिन है और एडमिन है, ठीक है। अब जहाँ पे जैसे मैं टू लगा रहा हूँ, सबमिट कर रहे हैं तो यहाँ पे मुझे टू बता रहा है। तो इस तरीके से अब यहाँ पे जैसे कि मेरे को देखना है कि कितने सारे यूजर हैं एक साथ, ठीक है। अब मुझे चेक करना है यहाँ पे कितने सारे यूजर हैं, तो यहाँ पे मैं एक ये कमांड लगा सकता हूँ और यहाँ सबमिट करते हैं। यहाँ पे जो स्टेटमेंट में लगा रहा हूँ वो आपको दिखा देता हूँ पहले।
ये स्टेटमेंट है क्या? अब जैसे देखिए, अब जैसे मैंने बताया कि मेरे को अगर मान लो कि यूजर इनपुट है, ठीक है, मैंने यूनियन के बारे में बताया था कि मेरे को अगर मान लो आ, एक से ज़्यादा यूजर को कॉल आउट करना है तो वहाँ पे यूनियन स्टेटमेंट यूज होता है, ठीक है। यूनियन इन द सेंस तब काम आता है जब आपको एक से ज़्यादा बार डेटा को फैच कर, मतलब एक से ज़्यादा यूजर्स का जब मेरे को डाटा फैच करना होगा तब वहाँ पे क्या होगा, यूज यूनियन स्टेटमेंट काम में आती है, ठीक है। सो यहाँ पे वो स्टेटमेंट यूज कर लेते हैं। ओके, क्या आई थिंक पैरामीटर में कुछ एरर है, एक मिनट, एक मिनट, यहाँ पे जैसे कि लगा देता हूँ, प्रॉक्सी का एरर क्यों बता रहा है। हाँ नेटवर्क इशू हो रहा है थोड़ा, काफ़ी ज़्यादा नेटवर्क इशू हो रहा है।
जस्ट एक वन मिनट। हाँ, हेलो, हेलो, आवाज आ रही है? ओके। सो मैंने जैसा कि बोला था कि अ, जो डाटाबेस होता है कि डाटाबेस से आपको जो इन्फॉर्मेशन रिट्रीव करनी है, तो यहाँ पे जैसे एक क्वेरी लगा देते हैं, जो मैंने यूनियन वाली बात की। अब ये क्वेरी में एक्चुअली है क्या, ये क्वेरी के पहले दिखा देता हूँ आपको। ठीक है, अब इस क्वेरी में आप ध्यान से देखो, इस क्वेरी में लिखा क्या है। तो जैसे कि मैंने बोला था, अगर मान लो कि मेरे को डाटाबेस से इंफॉर्मेशन रिट्रीव करनी है, ठीक है, बट मल्टीपल यूजर्स, मतलब कि एक साथ बहुत से, अब जैसे हमने अब तक देख रहे थे कि एक एक यूजर से इंफॉर्मेशन निकाल रहे थे, बट हम चाहते हैं इस बार कि मुझे एक से ज्यादा यूजर से इंफॉर्मेशन लगानी है, तो यहाँ पे लगा सकते हैं हम कॉमा यूनियन। यूनियन का मतलब क्या है, मल्टीपल यूजर्स, ठीक है। सिलेक्ट, सिलेक्ट किस मल्टीपल यूजर्स किससे सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट करना है यूजर्स के और पासवर्ड फ्रॉम द यूजर, मतलब यूजर नेम और पासवर्ड दोनों रिट्रीव करें, और किसके डेटाबेस से, उसके सर्वर डीबीडब्ल्यू के डेटाबेस से, ठीक है। क्या करना है यहाँ पे, ये जो स्टेटमेंट मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ, ये, ये स्टेटमेंट क्या करेगा, मल्टीपल यूजर्स के डाटाबेस को फैच करेगा। सो यहाँ पे जैसे कि मैंने लगाया हुआ है, सबमिट करते हैं, अ, एक मिनट।
ये देखिए, सो यहाँ पे देखिए अब जो डेटा डेटाबेस है उसको मुझे फैच करके दे, जैसे यहाँ पे देखिए एडमिन का बता रहा हूँ, यहाँ पे सरनेम बता रहा है। सरनेम एक्चुअली ये पासवर्ड है, ठीक है, मतलब उसके जो पासवर्ड है वो हैश में, हैश वैल्यू में सेव करके रखे थे, तो यहाँ पे हैश वैल्यू मुझे फाइंड करके दे रहा है कि सर ये उसके अंदर का डाटाबेस है, ये पासवर्ड है। तो यहाँ पे मल्टीपल यूजर, मतलब टोटल कितने यूजर्स है वहाँ पे, टोटल फाइव यूजर है, उनका ये डाटाबेस फैच करके दे रहा है। किस स्टेटमेंट से, ये जो यहाँ पे लगा है। तो यूनियन स्टेटमेंट आपकी तब काम आता है जब आपको डेटाबेस से फैच करना हो, और यहाँ पे जो आपको हैश मिल रहा है आप हैश को क्रैक कर सकते हो, मतलब उसके डाटाबेस को क्रैक कर सकते हो बाय द हैश वैल्यू को कॉपी करना है और हैश क्रैक या फिर दूसरा टूल से आप इसको क्रैक कर सकते हो। क्रैक स्टेशन नाम का टूल है, आप उसका यूज कर सकते हो क्रैक करने के लिए, ठीक है। सो इस तरीके से आपका क्या होता है, SQL injection वर्क करता है। अब यहाँ पे पैरामीटर में आपको बता रहा हूँ आप क्या क्या ट्राई कर सकते हो, ठीक है। सो पैरामीटर में आप जैसे यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ स्टेटमेंट, तो यहाँ पे जैसे इस पे ही ट्राई करना है तो यहाँ पे मैं लगा देता हूँ आपकी, जैसे मैं यहाँ पे कॉमा और वन हाइफन वन लगा सकते हैं। एक मिनट, ओके, शायद पैरामीटर पे वर्क नहीं करता, ठीक है कोई बात नहीं। सो आप यूनियन यहाँ पे लगा के ट्राई कर सकते हो। तो कुछ कुछ पैरामीटर देखिए, कुछ कुछ पैरामीटर जरूरी नहीं कि सब किसी में वर्क करे, किसी किसी में डिफरेंट होता है, किसी किसी में और कुछ होता है। तो आपको हर एक पैरामीटर का थोड़ा थोड़ा फॉर्मूला देखना होगा कि कौन सा पैरामीटर किस पे वर्क कर रहा है, ठीक है। इस तरीके से आप कर सकते हो। अब यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ सीक्वल मैप का किस तरीके से यूज करना है, ठीक है। तो सीक्वल मैप के भी दो पार्ट होते हैं, मतलब कि आपको अगर SQL injection करना है तो वो दो तरीके से हो सकते हैं। आप कुकी बेस भी कर सकते हो या फिर डायरेक्टली उसके पैरामीटर्स को भी कैच कर सकते हो। तो पैरामीटर वाला मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे करना होता है। अब जैसे यहाँ पे मैं एक साइट पे आ गया टेस्ट पीएचपी वाली, ठीक है। अब इस साइट पे जैसे कि मैंने बोला था इसमें vulnerabilities कैसे देखा जाए, जैसे मैं इसके आर्टिस्ट के कॉलम में गया या इस पैरामीटर पे गया, ठीक है। अब जैसे इस पैरामीटर में देख सकते हैं यहाँ पे artist ID one equals to I T I D one दिखा रहा है यहाँ पे। तो मैंने हमेशा बताया कि जहाँ पे आपको आई डी वन अगर शो करता है तो वहाँ पे आप ट्राई करके देख सकते हो कि हो सकती है वहाँ पे। तो यहाँ पे जैसे मैं एंटर करेंगे तो वहाँ पे मुझे एरर दिखा रहा है, ठीक है। तो अब मुझे कैसे पता चलेगा कि सर ये वही पैरामीटर पे ही करना है, क्योंकि मैंने बताया कि पैरामीटर पे आप कर सकते हो। तो आपको पैरामीटर फाइंड करने से पहले मैंने अभी बोला है कि आप पीएचपी पे वो बेस्ड हो और सीक्वल डेटाबेस हो तो उससे आप कर सकते हो। तो क्या करना है यहाँ पे, मैं यहाँ पे सीक्वल मैप यूज कर सकता हूँ।
तो सीक्वल मैप के अंदर एक कमांड होती है हाइफन हाइफन क्रॉल, आप उसका यूज कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे जैसे क्या करना है, सूडो सू, आपको अगर पैरामीटर नहीं पता है कि कौन से पैरामीटर पे करना है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे SQL map hyphen U U U U R L, ठीक है। हाइफन यू होता है आपका यूआरएल, जो कि जिस जो भी यूआरएल को आपको देना है, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे इसकी यूआरएल है, होम पे जाते हैं, इसके यूआरएल को कॉपी कर लेना आपको, यहाँ पेस्ट कर देना है और यहाँ पे लगा देना है hyphen hyphen batch. Hyphen hyphen batch होता है उसकी डिफॉल्ट इंटरफेस, ठीक है, मतलब आप उसको डिफॉल्ट वे में यूज करना चाहते हो, मतलब डिफॉल्ट वे में, तो आप हाइफन हाइफन बैच लगा देना है। फिर यहाँ पे लिख देना hyphen hyphen crawl, crawl equals to five, मतलब क्या ऐसी कौन कितने लिंक्स आप देखना चाहते हो वहाँ पे इतना दे देना है और वहाँ पे एंटर कर देना है। तो वहाँ पे क्या करेगा, उस पर वो पैरामीटर्स फाइंड करके देगा आपको। क्रॉल ऑप्शन आपका होता है पैरामीटर्स को फाइंड करने के लिए, ठीक है। और हाइफन हाइफन बैच है उसके डिफॉल्ट बिहेवियर के लिए, जैसे यहाँ पे दे सकते हैं। अगर आप वहाँ पे नहीं देते हो तो यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पुटअप करता है, do you want to check the extension of the site map, तो यहाँ पे नो ऑटोमेटिकली कर दिया। यहाँ पे do you want to follow, तो यहाँ पे येस ऑटोमेटिक। तो इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, सीक्वल मैप का यूज कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे vulnerability, the SQL injection vulnerability already has been detected against this website, ठीक है। मतलब test P H P dot well web dot com इस साइट पे वो, वो vulnerability मिली है और ये सारी वो लिंक्स है जिन पे वो क्या है, vulnerabilities है। तो मैं इनमें से कोई भी, क्योंकि हमें मैंने बोला कि आपको पहले vulnerability वाले पैरामीटर देखना होता है, देन आपको करना होता है। तो आपको यहाँ पे पैरामीटर्स आ रहे हैं, तो ये सारे क्या है, वो वल्नरेबल पैरामीटर्स है। तो यहाँ पे एक पैरामीटर ले लेते हैं हम, SQL map hyphen U U R L, ठीक है। यहाँ पे आपको यूआरएल पेस्ट करना है, जो भी आपको पैरामीटर्स आप ले रहे हो। जैसे यहाँ पे मैं इनमें से भी ले सकते हैं, तो इनमें से ही ले लेते हैं एक, या यहीं से ले लेते हैं, यहीं पे था आर्टिस्ट, यही पैरामीटर, जिस पैरामीटर मुझे मिली थी तो मैं उसी पे ही कर लेता हूँ, ठीक है, ठीक है। सो यहाँ पे यूआरएल दे देना है। फिर यहाँ पे अब देखिए डेटाबेस, जब हम क्या करें, सबसे पहले अब जब हम वेबसाइट के एसक्यूएल के दे दे तो हमें क्या चाहिए, सबसे पहले उसका डेटाबेस चाहिए। तो डेटाबेस रिट्रीव करने के लिए हमें लिखना है यहाँ पे hyphen hyphen D B S. D B S होता है आपका डेटाबेस, ओके। डीबीएस का मतलब होता है डेटाबेस। जैसे ही आप एंटर करोगे ये उसके डेटाबेस आपको दिखा देगा। जैसे यहाँ पे कौन से दो अवेलेबल डेटाबेस दिखा रहे हैं, यहाँ पे एक आपका दिखा रहा है इंफॉर्मेशन स्कीमा और यहाँ पे आ रहा है एक एक्यूराट। एक्यूराट क्या है, उसका डेटाबेस का नाम है। मतलब इस टेस्ट पीएचपी के अंदर जो उसका डाटाबेस है वो किस नाम से है, एक्यूराट नाम का डाटाबेस से है, ठीक है। तो यहाँ पे दे देना है।
SQL map hyphen U R L paste, वही सेम लिंक होगी, बट इस बार हमें जब डाटाबेस मिल गया है, डेटाबेस के अंदर होता है कॉलम्स, ठीक है, पहला होता है डाटाबेस, डेटाबेस के अंदर होता है कॉलम्स। तो अब हम उस कॉलम्स को इन्फॉर्मेशन, अ, निकालना है, तो यहाँ पे लिख देना है कैपिटल डी एंड यहाँ पे लिख देना है एक्यूरेट और लिख देना हाइफन हाइफन टेबल्स। ओके, अब यहाँ पे जो टेबल्स आ गया, अब यहाँ पे देख सकते हैं उसके अंदर में कौन कौन से टेबल्स है, आपके आर्टिस्ट है, कार्ड्स है, फीचर्स है, ग्रुप है, ठीक है, प्रोडक्ट्स है, यूजर्स है, ठीक है। मतलब यहाँ पे आपको क्या दिखा रहे हैं, इतने सारे टेबल्स दिखा रहे हैं। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पे मेरे को, हमें पता है कि इन्फॉर्मेशन हमें कौन से टेबल में दिखेगी, यूजर्स की टेबल मिलेगी, तो हम यूजर्स के टेबल को फाइंड कर लेंगे, ठीक है। तो टेबल्स के अंदर होती है कॉलम्स, तो अब कॉलम्स को करेंगे हाइफन कैपिटल टी और यूजर्स, एंड यहाँ कर देना है हाइफन हाइफन कॉलम्स, ठीक है। अब कॉलम्स में करेंगे तो यहाँ पे उसकी कॉलम्स की इंफॉर्मेशन निकालेगा, ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पे ये बेसिकली आपके कॉलम्स दिखा रहा है कि ये सारे क्या है, उसके कॉलम्स हैं। अब यहाँ पे अब जैसे आप यहाँ पे एक और ऑप्शन होता है कि आप अगर चाहते हो कि मतलब एक साथ सारे इंटायर डेटाबेस को अगर फैच करना है, मतलब टोटली ऑल ओवर पूरे डाटाबेस को फैच करना है, तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे hyphen hyphen dump hyphen all, hyphen hyphen dump hyphen all command होती है आपके इंटायर डेटाबेस को फैच करने के लिए। सो यहाँ पे जैसे आप एंटर करोगे तो उसके इंटायर डेटाबेस की इंफॉर्मेशन आपसे ले लेगा। तो यहाँ पे जैसे पूछ रहा है do you want to hash temporary और यूजर, सो यहाँ यस कर देते हैं हम, यस। सो यहाँ पे ये उसके डाटाबेस को फैच करना स्टार्ट कर देगा। इस तरीके से आप जो सीक्वल मैप है उसका यूज कर सकते हो। ओके ओके।
सो यहाँ पे इस तरीके से आप इसको एंटायर डेटाबेस की क्या कर सकते हैं, इन्फॉर्मेशन निकालते हो, ठीक है। एक ये तरीका होता है। बाकी आप इसका यूज एक और एक और मैं आपको दिखा देता हूँ, इसका कुकी बेस भी होता है, ठीक है। कुकी बेस हम बर्प सूट से करेंगे, ठीक है। मतलब इसको कुकीज को कैप्चर करके फैच करके आप उसके एंटायर डेटाबेस को करने के लिए क्या करना है दिखा देता हूँ, ठीक है। अब जैसे इसके डेटाबेस को करना है, क्या करना है यहाँ पे, मैं इसके लिए बर्प सूट का यूज करूँ तो मैं यहाँ पे अपना प्रॉक्सी सेटिंग कर लेते हैं और यहाँ पे करना है तो यहाँ पे जैसे यहाँ पे मैं आपको स्कूल ब्लाइंड SQL injection दिखा, जैसे अब ये ब्लाइंड में हम अगर एंटर वन करते हैं, सबमिट करते हैं, ओके ओके सॉरी प्रॉक्सी यहाँ पे ऑन हो गई थी। अब जैसे यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे अब जैसे यहाँ पे मैं वन करता हूँ और सबमिट करता हूँ तो ये ब्लाइंड है। ब्लाइंड केस में क्या होता है ना कि ब्लाइंड केस में हमें ये नहीं पता चलता है कि जो डाटाबेस है, डाटाबेस पे जैसे कि हमें इंफॉर्मेशन जैसे एरर शो करता है, इसमें एरर शो नहीं करता है ब्लाइंड में। तो ब्लाइंड में आपको vulnerability फाइंड करने में थोड़ी ये दिक्कत होती है कि ब्लाइंड में क्या होता है कि आपको ये नहीं पता चलता है कि उसमें एरर है कि नहीं। जैसे कि SQL injection में क्या था, हमें एरर शो कर देता है। अगर आप SQL injection में जाओगे और यहाँ पे अगर आप कमांड में कुछ एरर करते हो तो ये आपको बता देता है कि इस तरीके का कि इसमें vulnerability है। बट ब्लाइंड SQL injection में क्या होता है कि आपको नहीं पता चलता है कि वहाँ पे vulnerability है कि नहीं, ठीक है। जैसे अगर मैं यहाँ पे जैसे यहाँ पे मैं एरर करता हूँ, सबमिट करता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे नहीं बता रही है, जस्ट यहाँ पे ऐड हो गया, यूजर आईडी में देख सकते हैं यहाँ पे चेंजेस हुई है, बट यहाँ पे वो नहीं दिखाएगा। अब यहाँ पे जैसे मैं वन करता हूँ तो सबमिट दिखा रहा है, ऐड है। टू दिखाता हूँ तो दिखाएगा। चल नेक्स्ट एक सेवन ले लेते हैं, सबमिट करते हो देखो यहाँ पे नहीं दिखा रहा है। तो इस तरीके से मुझे पता करना पड़ता है कि यहाँ पे पता करना पड़ता है कि वहाँ पे vulnerability है नहीं, क्योंकि जैसे यहाँ पे देखिए अगर जैसे मैंने यहाँ पे टू दिखाया, टू नाम का टू डेटाबेस है, इसलिए यहाँ पे देखो जॉर्डन ब्राउन दिखा रहा है, बट यहाँ पे फाइव से ज़्यादा डेटाबेस नहीं है, तो अगर मैं यहाँ पे एट करता हूँ तो यहाँ पे मुझे वो डेटाबेस नहीं दिखा रहा है। तो यहाँ पे मुझे एरर शो नहीं कर रहा है, बट यहाँ पे मुझे बस वहाँ पे कुछ और इन्फॉर्मेशन दिखा रहा है उसके बदले। तो इस तरीके से ये एक कमी रहती है जिसकी वजह से हमें पता करना पड़ता है कि वहाँ पे vulnerability है कि नहीं। सो, उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पे मैं जैसे यहाँ पे वन कर देता हूँ, सबमिट कर देते हैं, तो यहाँ पे जो डाटाबेस है, अब इससे डाटाबेस कैसे फैच करना है, तो यहाँ पे मैं इसकी प्रॉक्सी सेटिंग और कर देता हूँ और इसके लिए हमें बर्प सूट का यूज़ करेंगे जो इसके नेटवर्क को इंटरसेप्ट करेगा, ठीक है। यहाँ पे इंटरसेप्शन इसका ऑन कर देते हैं। अब जो साइट है मैं इस पर रिफ्रेश करते हैं, सो यहाँ पे इसकी रिक्वेस्ट यहाँ पे हमें दिख रही है, ठीक है, इस तरफ में। सो अब जो यहाँ पे का पार्ट है क्या करेंगे हम, यहाँ पे बर्प सूट में इसको क्लियर कर देते हैं क्योंकि ये जो कुकी वाला पार्ट है, यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, SQL map, SQL map parameter हमारा दूसरा है, तो यहाँ पे हाइफन यू करके पैरामीटर पहले देंगे, तो ये वाला पैरामीटर है, कॉपी किया और यहाँ पेस्ट कर देते हैं और इसे एक स्टेटमेंट के अंदर डाल देते हैं। यहाँ पे हाइफन हाइफन कुकी और यहाँ पे पैरामीटर लिख देना है।
और यहाँ कर देना आपको hyphen hyphen batch hyphen D B S, यहाँ पे स्टार्ट कर देना। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मुझे अवेलेबल डेटाबेस मुझे दिखा रहा है कि ये सारे क्या है डेटाबेस आपके क्या अवेलेबल है। यहाँ पे सी डी सीक्वल आ गया, D V D A W A, My SQL, P H P and test. यहाँ पे मुझे क्या बोल रहा है, यहाँ पे आपके डेटाबेस दिखा रहा है कि सर ये, ये डेटाबेस आपके अवेलेबल है, अवेलेबल है। तो अब एक डेटाबेस को देख लेते हैं। यहाँ पे जस्ट पैरामीटर में क्या करेंगे हम, यहाँ पे जो डी बी एस है, यहाँ पे डेटाबेस की मैं दूसरे ले लेते हैं, यहाँ पे कैपिटल डी ले लेते हैं और यहाँ पे डेटाबेस में सी डी सी ओ एल कर देते हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे हाइफन हाइफन टेबल्स देख लेते हैं, इसके अंदर कोई टेबल्स है क्या। ओके, सो यहाँ पे देखो सी डी एस नाम का टेबल है, ठीक है। तो सी डी एस नाम के टेबल में देख लेते हैं। सो देखो पैरामीटर आपकी वही रहेंगी, बस आपकी कुकीज और वो दो पार्ट अलग अलग हो जाते हैं, ठीक है। आपकी एक होती है जो एक होती है हमारा टेस्ट पैरामीटर के बेसिस पे कि हम पैरामीटर के ही बेस पे कर रहे हैं, और कुछ कुछ साइड में होता है हमें कुकी बेस पे करनी पड़ती है, कुकी बेस वाला पार्ट है। तो मैंने आपको दोनों बताया कि किस तरीके से किया जाता है एक्चुअली में। ओके, अभी जो टेबल्स है तो यहाँ पे टेबल्स की जगह हम कैपिटल टी ले लेंगे और यहाँ पे टेबल्स को सी डी एस लिख देंगे और एंटर कर देंगे। ओके, तो आई थिंक इसके टेबल के अंदर कुछ था नहीं। ओके, कोई बात नहीं। इस तरीके से फाइंड करना होता है। सो, यहाँ पे जो टेबल है हम चेंज करके यहाँ पे डी वी डब्ल्यू लिख देते हैं, एंटर करते हैं। ओके, चलो कुछ नहीं है, कोई बात नहीं। यहाँ पे hyphen hyphen dump hyphen all कर देते हैं। Hyphen hyphen dump hyphen all आपकी पुट के लिए होता है, मतलब कि आप अगर चाहते हो कि एंटायर डेटाबेस को फॉलो करने के लिए तब आप उसका यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हैं उसके एंटायर डेटाबेस को फैच कर रहा है, लाइक मतलब उसके बेसिक से लेकर मतलब जितने भी उसके अंदर हैशेज होंगे, जो भी वैल्यूज होंगी, वो सारों को ये फाइंड करके आपके सामने पुटअप करता है, ठीक है। तो hyphen hyphen dump hyphen all बहुत अच्छी कमांड होती है, बट इसका एक डिसएडवांटेज ये होता है कि अगर आपको एंटायर डेटाबेस करते हो तो हो सकता है इन्फॉर्मेशन थोड़ी कम आए, ठीक है, हो सकता है इन्फॉर्मेशन थोड़ा कम आए, तो ये एक सीन रह जाता है, ठीक है। सो आपको इसका ध्यान रखना। बाकी आपको बस ये ध्यान रखना है कि आप अगर SQL injection आप ट्राई करते हो तो आपको पैरामीटर पता होने चाहिए और कुछ कुछ स्टेटमेंट्स होते हैं आप उनका यूज कर सकते हो चेक करने के लिए। तो मैं दिखा देता हूँ, जैसे यहाँ, यहाँ स्टेटमेंट होने में तो टाइम लेगा, तब तक मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि आपको अगर टेस्ट चेक करना है कि अगर वो वनरेबल पैरामीटर वहाँ पे कॉमा डाल के चेक कर सकते हो, या, आ, या फिर डबल कॉमा या फिर स्लैश, ये तीन पैरामीटर चेक कर सकते हो। तो कहाँ चेक करना होता है आपको, आईडी इक्वल्स टू वन रहे जहाँ पैरामीटर में, या कुछ वहाँ पे कोई और स्टेटमेंट रहे, वहाँ पे आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है। और आपको ये ध्यान रखना है कि कभी भी जो डेटाबेस रहेगा उसके अंदर में, मतलब कि जो कैपिटल होंगे वो क्या होंगी, क्वेरीज होती हैं, ठीक है। कभी भी कैपिटल लेटर, अब जैसे इसकी ही क्वेरी ले लेते हैं हम, जो हमें यहाँ ही मिली थी, जो इसके व्यू इंटरसेप्ट पे जाते हैं, आई थिंक सो ये बता दे, सॉरी बैक एंड में हमारा बर्प सूट चल जो रिक्वेस्ट को इंटरसेप्ट कर रहा होगा। हम्म, ये जो इंटरफेस है, एक मिनट, हाँ। ये जो उसके स्टेटमेंट थी, ठीक है, आपको ध्यान रखना है जो ये फर्स्ट लेटर जो दिख रहा है यहाँ पे, कैपिटल लेटर जितने भी दिख रहे हैं, कैपिटल लेटर्स क्या होती हैं, क्वेरीज होती हैं। एक मिनट, हम्म, यहाँ पे जो कैपिटल लेटर आपको दिख रहे हैं सिंटेक्स में, इसमें कैपिटल लेटर्स क्या होती है, क्वेरीज है। क्वेरीज का काम होता है कि डेटाबेस को ऑर्डर देना, ठीक है। क्वेरीज का काम होता है डेटाबेस को ऑर्डर देना कि वो डाटाबेस से डाटा फैच करे। ये काम किसका होता है, क्वेरीज का होता है। और जो स्मॉल लेटर्स जो देख रहे हैं आप, स्मॉल लेटर्स में जो लिखा ये क्या होता है, डाटाबेस, ठीक है। क्या कह रहा है, सिलेक्ट करने को फर्स्ट नेम और लास्ट नेम किसका, यूजर्स की टेबल से, कहाँ पे जो भी यूजर आईडी यहाँ पे पुट होगा, ठीक है। ये एक स्टेटमेंट होता है इस तरीके से। अब यहाँ पे अगर आप यहाँ पे कोई भी चेंजेस करते हो, लाइक यहाँ पे आप जो आईडी लिखा है यहाँ पे हटा के हम यहाँ पे एक और कॉमा लगा देते हैं, तो क्या होता है, सिंटेक्स का एरर होता है। बहुत सी वेबसाइट इस पर फिक्स कर लेती है, लेकिन अगर एसक्यूएल पार्ट पे अगर फिक्स नहीं होती है तो वो क्या हो सकती है, आगे चल के एक बहुत बड़ी कमी हो सकती है, जैसा कि आप अभी देख रहे थे, ठीक है। मतलब उसके डाटाबेस से अगर इन्फॉर्मेशन रिट्रीव कर रहे हैं तो ये बहुत सी साइट्स में सब अभी भी होता है, ठीक है, और बहुत सी साइट से सिक्योर कर ले रही है, तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो अगर आप कोई बग बाउंटी या फिर बग्स फाइंड करते हो तो आपको ये पैरामीटर्स का ध्यान रखना है, ओके। सो आई थिंक यहाँ पे हमारे इंफॉर्मेशन रिट्रीव काफ़ी ज़्यादा लेवल पे कर रहा है, काफ़ी कुछ है शायद इसमें, इसीलिए, ठीक है। सो आप इसको ट्राई कर सकते हो, ओके। मैं इसे यहाँ स्टॉप कर देता हूँ, ओके। बट यहाँ पे ये उसने स्टेटमेंट से काफ़ी सारी चीज़ें फाइंड आउट कर दी है।
ओके, काफ़ी क्वेश्चन। तो आई होप आपको समझ आया होगा कुछ कुछ चीज़ें। ओके, सो हमारे जो वेबिनार था वो वन आवर का था। आई होप आपको चीज़ें समझ आ गई होंगी। बेसिकली आपको SQL injection के बारे में और सीक्वल के बारे में पता चल गया होगा कि कैसे वर्क होता है, किस तरीके से इस पे काम किया जाता है। आपका कोई क्वेश्चन है किसी का भी? कोई क्वेश्चन? ओके, ठीक है। Thank you so much for joining this webinar. Thank you.